हेलो एवरीवन, सो यहाँ पे आप लोगों का जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग स्टार्ट होने वाला है। पीछे आपने देख रखा होगा बैकग्राउंड में पूरा लिखा हुआ है जियो टेक्निकल, क्या हमारा सिलेबस होगा। सो बेसिकली ये वीडियो जो है इसमें हम लोग इसको इंट्रोड्यूस करने वाले हैं हमारे सब्जेक्ट को। ये सब्जेक्ट क्या है, इस सब्जेक्ट के अंदर क्या टॉपिक्स है जो हमें पढ़नी है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है और ये हमारे एग्जाम्स के लिए कितना रेलिवेंट है, हमारे एग्जाम्स के लिए कितने रेलिवेंट है। चलिए, सो ये सारी बातें मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। फिर वन बाय वन हम इन सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे इसी सीक्वेंस में जिस सीक्वेंस में ये हमारे बोर्ड पे मेंशन किया हुआ है। चलिए, सो जियोटेक की अगर आप बात करो, सो जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग दो पार्ट में डिवाइड किए जाते हैं। एक आपका होता है soil mechanics और दूसरा होता है foundation engineering. तो यहाँ आपने देख रखा होगा एक soil mechanics है आपका और जो सेकंड है that is foundation engineering, that is foundation engineering. चलिए, soil mechanics में आपके डिफरेंट टॉपिक्स के नेम लिखे हुए हैं, ठीक है, और ये foundation engineering के टॉपिक्स हैं। तो दोनों को कंबाइन करके हमारा पूरा जियोटेक होगा और ये सारे टॉपिक्स आपके काफी होलिस्टिक और प्रॉपर वे में यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूं आप लोगों से, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे हमारा जो पहले पैटर्न क्या रहेगा, हमारे सब्जेक्ट को कवर करने का पैटर्न क्या रहेगा, मैं वो आपको समझा दूं। ये सारे टॉपिक्स के लिए सेम रहेंगे। मैं आपसे पहले उनके कॉन्सेप्ट, उनके थ्योरीज प्रॉपरली डिस्कस करूंगा। इन बिटवीन आपसे मैं कुछ questions as an example form solve करवाऊंगा, मीन्स मैं सॉल्व करूंगा, आप उसे देखोगे, सीखोगे। कोई भी चैप्टर जब एंड करेगा उसके एंड में उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस फिर से हम एक बार सॉल्व करेंगे, डिफरेंट क्वेश्चंस, वो आपके थ्योरेटिकल क्वेश्चंस भी होंगे, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी होंगे, ऑब्जेक्टिव नेचर के भी होंगे, कन्वेंशनल नेचर के भी होंगे, मीन्स कंप्लीट पूरा पैकेज के साथ। तो फर्स्ट चैप्टर एंड किया, उसके क्वेश्चन जब एंड किए, that means वो कंप्लीट चैप्टर आपका एंड हो चुका है हर एक पॉइंट ऑफ व्यू से। अब आपको वहां पे क्या करना होगा, आप उस सब्जेक्ट, उस चैप्टर को खत्म होने के बाद प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगाओगे अपने एग्जाम से, ठीक है। तो जितने भी टॉपिक यहाँ बताई जाएंगी, I hope मैं आप लोगों को इतनी एश्योरिटी देता हूं कि जो भी बातें यहाँ बताई जाएंगी, अगर आपने प्रॉपरली उसे सुना है, अगर प्रॉपरली आपने उसे समझा है और उसके ऊपर प्रैक्टिस की जैसा कि मैंने आपको इंस्ट्रक्शन दे रखा है, वो मैं इंस्ट्रक्शन देते जाऊंगा आपको इन बिटवीन फॉलो की, ये गारंटी है कि आपके जियोटेक का एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होने वाला है किसी भी एग्जाम में। आपके किसी भी एग्जाम में जियोटेक का एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होने वाला है, ठीक है। तो चलिए हम लोग अब स्टार्ट करते हैं कि डिफरेंट टॉपिक्स क्या हैं। एक बेसिक आइडिया लेंगे कि इन टॉपिक्स पे हमें क्या पढ़ना है, सो उनमें से क्या इंटरेस्टिंग चीजें हैं, और फिर जब हम लोग उसे पढ़ रहे होंगे उस चैप्टर को तो डिटेल में देखेंगे। सो पहले मैं soil mechanics की बात कर लूँ। सो soil mechanics में आपका फर्स्ट चैप्टर जो है, जो हम लोगों को देखना है, first chapter and that is origin and properties of soil. So सबसे फर्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पे origin and properties of soil को। So origin and properties of soil में हमारा मेन मोटो क्या रहेगा देखने का, जैसे हमने बात की soil mechanics की, तो सबसे पहले हम देखेंगे सॉइल है क्या, ये टर्म कहां से आया, सॉइल का मतलब क्या है हमारे पास, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि ये सॉइल का फॉर्मेशन कैसे हो रहा है। सो वहां पे आपका पिक्चर में आया ये Origin. सो Origin का मतलब, यहां से Origin का मतलब मैं क्या बोल रहा हूं, फॉर्मेशन से रिलेटेड है। सो, किस तरीके से ये फॉर्म हो रहा है soil, so that is related. So origin का मतलब फॉर्मेशन। हाँ, आप लोगों को थोड़ा सा एक मन में डाउट आ रहा होगा कि सर ये काफ़ी अच्छे हैंडराइटिंग में लिखी हुई है, आपकी हैंडराइटिंग इतनी अच्छी नहीं दिख रही है। तो आप जैसा जानते हैं हमारे सचिन सर हैं, उन्होंने ये पूरा लिखा है, ठीक है, और उनकी हैंडराइटिंग और उनकी प्रेजेंटेशन मतलब लाजवाब होती है, तो उतनी प्रेजेंटेशन मैं तो नहीं कर पाऊंगा, बट हाँ ये कोशिश पूरी रहेगी कॉन्सेप्ट आपको पूरे अच्छे तरीके से समझाया जाए। चलिए, तो Origin में हम लोग यहाँ पे फॉर्मेशन देखेंगे, सॉइल का क्या फॉर्मेशन प्रोसेस है, क्या डिफरेंट स्टेप्स है उसमें इंक्लूडेड, ठीक है। जब एक बार हमने Origin देख ली, उसका डिफरेंट प्रॉपर्टीज, जैसे वाटर आपके सॉइल के डिफरेंट प्रॉपर्टीज होते हैं, वो डिफरेंट प्रॉपर्टीज हम लोग डिस्कस करेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल वाटर कंटेंट क्या होता है सॉइल में, वॉइड रेशियो क्या होती है, पोरोसिटी क्या होती है, डिग्री ऑफ सैचुरेशन क्या है, यूनिट वेट क्या है, बल्क यूनिट वेट क्या है, डेंसिटी क्या है, ये सारी बातें हम सॉइल के कंसर्न में, सॉइल के कॉन्सेप्ट पे पढ़ने वाले हैं। तो हमारा जितना भी प्रॉपर्टीज यहाँ पे मैंने जितने भी चीजों के नाम ली, वो सिर्फ और सिर्फ सॉइल के रेलिवेंट में ही हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, सिर्फ सॉइल के रेलिवेंट में ही डिस्कस करने वाले हैं। चलिए, तो ये सारे प्रॉपर्टीज आपने नाम सुन रखे होंगे पहले भी कभी ना कभी, और ये सारे क्वेश्चंस एंड प्रॉपर्टीज से पूछे जाते हैं। एक बार जब हमने प्रॉपर्टीज पढ़ ली, फिर हम क्या देखेंगे, पहले हमने इंडिविजुअली एक एक प्रॉपर्टी पढ़ी, बाद बाद में इन प्रॉपर्टीज का कॉम्बिनेशन, इनके बीच का इंटर रिलेशनशिप क्या है, ये सारी चीजें हम लोग देखने वाले हैं हमारे फर्स्ट चैप्टर में। फर्स्ट चैप्टर में हमारे पास ये पूरी बातें यहाँ पे रहेंगी। चलिए, फिर एज इट इज हमने क्वेश्चन उसके ऊपर सॉल्व करना है। सेकंड चैप्टर पे आप आ जाओ, यहां पे आपको दिख रहा होगा Index Properties of Soil. फिर आप बोलोगे सर एक बार जब Properties of Soil पढ़ाई दिया आपने, फिर Index प्रॉपर्टीज की क्या जरूरत पड़ गई। देखिए इंडेक्स प्रॉपर्टी जो आपके हैं, इसे आप ऐसा भी कह सकते हो, ये वो एडिशनल प्रॉपर्टीज हैं, मींस एक बेसिक नेचर होते हैं, एक बेसिक नेचर है। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपकी पहचान करवाऊं, आपको मैं किसी से मिलवाऊं, मैं पहले आपको क्या बोलूंगा, ये एक इंसान है, ठीक है। सो वो बेस हो गया कि आप एक ह्यूमन बीइंग हो, आप एक होमोसेपियंस हो। फर्दर इसके ऊपर मैं क्लासिफिकेशन करूंगा कि आपका कॉम्प्लेक्शन फेयर है, आप गोरे हो या काले हो या फिर लंबे हो, मोटे हो, पतले हो। तो ये बाकी फीचर्स जो हैं ये एडिशनल फीचर थे, ये उतने इंपॉर्टेंट नहीं है जितना कि ये इंपॉर्टेंट पहले था कि आप एक होमोसेपियंस हो और आप एक लड़के हो या फिर आप एक लड़की हो, ठीक है। तो उसी तरीके से मैंने बोला, मैंने जो प्रॉपर्टीज का नाम लिया वो बेसिक प्रॉपर्टीज हैं उसके बेसिक फीचर को डिस्क्राइब करने के लिए। इसके अलावा कुछ ऐसे प्रॉपर्टीज भी होते हैं जो एडिशनल प्रॉपर्टीज होते हैं, जो फर्दर और इन डेप्थ और भी गहराई में आप जाएंगे और भी प्रॉपर क्लासिफिकेशन चाहिए, छोटी छोटी बातों को लेकर क्लासिफाई कर सकते हो डिफरेंट टाइप के सॉइल को, वो ऐसे प्रॉपर्टीज को हम लोग बोलते हैं इंडेक्स प्रॉपर्टीज। इसका बेस्ट एग्जांपल आपका इंडेक्स प्रॉपर्टीज में आ जाएगा, आपने नाम सुन रखा होगा कंसिस्टेंसी लिमिट्स।
नहीं सुना, कोई बात नहीं। अटरबर्ग्स लिमिट ये भी नहीं सुना, चलिए कोई बात नहीं, इतना तो जरूर सुना होगा, प्लास्टिक लिमिट, लिक्विड लिमिट और श्रिंकेज लिमिट। तो ये सारे लिमिट को ही हम लोग बोलते हैं कंसिस्टेंसी लिमिट्स। सो वो बेस्ट एग्जांपल है आपके इंडेक्स प्रॉपर्टीज का। तो हम लोग इंडेक्स प्रॉपर्टीज में देखेंगे उसे। इसके अपार्ट और भी कुछ चीजें वहां पे हैं, जैसे कि water content. <clears throat> Water content, specific gravity के बारे में हम लोग यहाँ फर्स्ट चैप्टर में प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, बट उनसे रिलेटेड कुछ टेस्ट हैं, उस टेस्ट को कैसे कंडक्ट करते हैं, उस टेस्ट के थ्रू किस तरीके से हम फाइंड करते हैं वाटर कंटेंट या स्पेसिफिक ग्रेविटी को, वो सारी चीजें इंडेक्स प्रॉपर्टीज में डिस्कस करेंगे। प्लस इंडेक्स प्रॉपर्टीज में एक और खास बात जो डिस्कस होने वाली है वो होगा particle size distribution. Particle size distribution, soil जो आपका होता है, सॉइल के तीन पार्ट होते हैं, उसमें एयर होगा, वाटर होगा और फिर सॉलिड्स होंगे। तो जब सॉइल के पार्टिकल की साइज मैं बोल रहा हूं, सो उस पूरे सॉइल के पार्टिकल्स की साइज में सॉलिड, एयर, वाटर जितना भी स्पेस ले रहे हैं, फाइनल जो उसकी साइज बन रही है, इसके साइज के बेसिस पर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल्स होते हैं, जैसे कि फाइन ग्रेन्ड, कोर्स ग्रेन्ड, फिर कोर्स फाइन ग्रेन्ड में भी काफी चीजें होती हैं। तो हम लोग सिर्फ इंडेक्स प्रॉपर्टीज में इतना पढ़ेंगे कि पार्टिकल साइज के बेसिस पे क्या डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल्स होते हैं। सो ये रहेगा आपका सेकंड चैप्टर का ओवरऑल आउटलाइन। चलिए थर्ड आपका देखो, अच्छा एक और बात, जब भी सिलेबस डिजाइन किया जाता है वो सारे चैप्टर्स एक दूसरे से इंटरलिंक्ड होते हैं। तो फर्स्ट में जब आपने Origin Properties पढ़ ली तभी आप इसके एडिशनल प्रॉपर्टीज को समझोगे। जब ये प्रॉपर्टीज भी आपने पढ़ ली, अब इसके बाद पढ़ोगे आप, जैसे कि मैंने यहाँ पे बोला पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ने वाले हो, तो एक बार पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ लिया, आपको ये मालूम चला कि पार्टिकल्स के साइज के बेसिस पे डिफरेंट डिफरेंट सॉइल्स हो सकते हैं। अब इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे यहाँ Soil Classification थर्ड चैप्टर में। थर्ड चैप्टर का फर्स्ट हाफ Soil Classification में क्या करेंगे, हमारे पास डिफरेंट क्लासिफिकेशन सिस्टम है, जैसे कि highway research board classification system, size distribution classification system, या फिर इंडियन Soil Classification सिस्टम, या फिर आपके टेक्सचरल क्लासिफिकेशन। तो डिफरेंट कैटेगरी हैं, डिफरेंट बेसिस हैं जिसके ऊपर हम लोग सॉइल को क्लासीफाई करेंगे। तो वो सारी चीजें हम लोग पढ़ने वाले हैं Soil Classification में, ठीक है। Soil Classification जब देख लोगे, इसके सेकंड हाफ में आता है सॉइल की Structure कैसे होती है। तो सॉइल की Structure के बारे में हम लोग वहां पे बेसिकली पढ़ेंगे कि वो कोर्स ग्रेन का Structure क्या होता है, फाइन ग्रेन का क्या होता है, जैसे कि कोहेसिव मैट्रिक्स Structure होते हैं। तो ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ Structure पढ़ेंगे। इसके बाद सॉइल Structure में एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है क्ले का Structure. सैंड के Structure को हम इतना नहीं पढ़ते, सैंड का Structure बहुत ही सिंपल होता है, तो इसके ऊपर हमारा कोई डिस्कशन भी नहीं होता। बट क्ले अपने आप में एक बहुत ही खास इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ सॉइल है, इसके फीचर्स बहुत ही अलग होते हैं बाकी टाइप ऑफ सॉइल से, इसलिए हम लोग क्ले की Structure के बारे में यहाँ पढ़ेंगे। जैसे क्ले के डिफरेंट Structure होते हैं आपके, कैओलिनाइट होते हैं, मॉन्टमॉर्लोनाइट होते हैं या फिर इलाइट होते हैं। सो ये सारी चीजें हम लोग पढ़ने वाले हैं Soil Structure में। So that will be the third chapter.
जब Structure भी आपने पढ़ लिया, नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे कि इसके Structure में मैंने आपको बोला वाटर होता है ना, मैंने बोला air, water and solids. So इस वाटर के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं और वाटर में हम लोग, मैंने सिर्फ यहाँ Ground Water लिख रखा है, दैट मीन्स कि हमारे लिए Ground Water ही रेलिवेंट है। और क्यों है ऐसा, ये चीज़ें वहां पे आपको डिटेल में बताई जाएंगी। वाटर के डिफरेंट फॉर्म होते हैं, Ground Water, कैपिलरी वाटर आपके होते हैं, वेडोज वाटर होते हैं, स्ट्रक्चरल वाटर होते हैं, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होते हैं। क्या डिफरेंस है इनके बीच का, वो आपको वहां पे बताऊंगा। जनरली अगर आपसे Ground Water पूछा जाए तो आप क्या बोलते हो, जो भी जमीन के नीचे मिलती है, जो भी अर्थ सरफेस के नीचे मिल रहा है, वो वाटर Ground Water है। बट वो एक लेमैन की भाषा हो सकती है, बट आप लोग इंजीनियर हो, इंजीनियरिंग के टर्म की अगर आप बात करो, टेक्निकली आप बात करना चाहो तो Ground Water का डेफिनेशन कुछ और होगा। और ये चीजें मैं वहां पे आपको दिखाने वाला हूं कि एक्चुअल में Ground Water क्या होता है। सो ग्राउंड लेवल के नीचे मिलने वाले सारे वाटर Ground Water नहीं होते, वो एक पर्टिकुलर लेयर होता है जिसमें Ground Water आपका प्रेजेंट होता है। काफी इंटरेस्टिंग है, ये चीजें आपको बताई जाएंगी फोर्थ चैप्टर में। चलिए इसके बाद हम लोग आ जाएंगे फिफ्थ में Effective Stress के ऊपर। Effective Stress के ऊपर क्यों आ रहे हैं हम? देखिए एक्चुअली हम लोग टोटल स्ट्रेस देखेंगे। अब जब सॉइल की प्रॉपर्टी देख ली, सॉइल का Structure देख लिया, <clears throat> तो सब्जेक्ट जो हमारा जियोटेक है, बेसिकली इन सॉइल के ऊपर हम लोग लोड अप्लाई करने वाले हैं। soil mechanics का मतलब ही यही हो गया, application of laws of hydraulics and mechanics over soil. तो लॉज ऑफ मैकेनिक्स या हाइड्रोलिक्स आप यूज कर रहे हो, दैट मींस आप उसके ऊपर फोर्स, लोड, ये सारी चीजें अप्लाई करने वाले हो। तो जब फोर्स अप्लाई करोगे, जब आप लोड अप्लाई करोगे, तो वहां पे स्ट्रेस जनरेट हो रहा है। सो, इस स्ट्रेस को हम लोग बोल देंगे कि टोटल स्ट्रेस हो रहा है। बट ये जो टोटल स्ट्रेस होता है ना, बेसिकली उसके दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है पोर वाटर प्रेशर, दूसरा होता है Effective Stress. तो इस टोटल स्ट्रेस में से ना जो पोर वाटर प्रेशर है ना, वो रेलिवेंट नहीं है, वो कांस्टेंट होता है और वो इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। एक्चुअल में सॉइल के जितनी भी प्रॉपर्टी, जितने भी कैरेक्टरिस्टिक, जितने भी फीचर हैं, वो सारे डिपेंडेंट होते हैं Effective Stress पे। इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है Effective Stress को समझना। हम लोग डिफरेंट सिस्टम पे, डिफरेंट पॉइंट्स पे निकालेंगे किस तरीके से Effective Stress फाइंड करते हैं। तो आप ऐसा भी कह सकते हो कि टोटल स्ट्रेस का, या फिर सिंपली बोलो स्ट्रेस का वो पर्टिकुलर पार्ट जो कि रेलिवेंट है, जिससे हम सॉइल के डिफरेंट फीचर्स को, डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स को क्लासिफाई कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं, वो मेरा Effective Stress हो गया। नेक्स्ट सिक्स पार्ट, आपका चैप्टर का सिक्स पार्ट जो है वो है Permeability एंड Seepage. जब वाटर आ गई तो ये वाटर जो है सॉइल में फ्लो करता है, सॉइल में फ्लो करता है। इसके फ्लोइंग प्रॉपर्टीज के बेसिस पे हम लोग यहाँ पर डिफाइन करेंगे और एक्सप्लेन करेंगे Permeability क्या है, वो उसकी प्रॉपर्टी होती है, Seepage क्या है और Seepage Permeability का क्या इफेक्ट आता है, ये सारी बातें हम लोगों को डिस्कस करनी है हमारे सिक्स्थ चैप्टर में। नेक्स्ट हम लोग मूव करेंगे Stress Distribution पे। अभी मैंने आपको देखा, बताया कि स्ट्रेस के बारे में हमने पढ़ लिया, Permeability पढ़ लिया। तो अब जब स्ट्रेस आपने पढ़ लिया तो इसकी डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगी सॉइल में? ऐसा नहीं है कि आपका ये पूरा सॉइल लेयर है, इसके ऊपर आपने लोड अप्लाई किया तो ये सारे लोड ऐसे ही इसके नीचे एक्ट कर रहे होंगे सेम वैल्यू में। नो, ये तो पॉइंट लोड का केस हो गया। आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है या यूनिफॉर्मली वेरिंग है, डिपेंड करेगा कि स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है। सो, इस Stress Distribution में हमारे पास दो इंपॉर्टेंट थ्योरीज है हमारे सिलेबस के लिए, एक है वेस्टरगार्ड्स और दूसरा है आपका बॉस्निक्स थ्योरी। सो ये दो Stress Distribution की थ्योरी हमें देखनी है। इसके अपार्ट कुछ एडिशनल भी वहां पे थ्योरीज हैं, जैसे कि न्यूमार्क्स इन्फ्लुएंस चार्ट है, कुछ अप्रोक्सीमेट मेथड होते हैं जैसे कि equivalent load method, trapezoidal load distribution method. So basically seventh chapter में हम सिर्फ ये देखने वाले हैं कि आपने लोड अप्लाई कर दी, अब ये स्ट्रेस किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होगा उस पूरे इंटायर सॉइल सिस्टम में हमारा। After that coming to the eighth chapter, that is compaction and consolidation. So compaction और consolidation में हम लोग क्या देखने वाले हैं, ये दोनों ही compaction और consolidation, ये दोनों ही मेथड है, ये दोनों ही मेथड है आपके ओवरऑल वॉल्यूम को ड्राई फॉर्म में कन्वर्ट करने का, ड्राई फॉर्म में कन्वर्ट करने का। Means dry form in the sense मैं यहाँ करना कहना ये चाह रहा हूं कि आप वॉल्यूम को रिड्यूस कर रहे हो और इसलिए ऐसा कर रहे हो क्योंकि उसकी स्ट्रेंथ इंक्रीज करेगी। अब ये कैसे करेगी ये सारे डिटेल तो हम लोग यहाँ इस चैप्टर में देखेंगे। Compaction और Consolidation दोनों में सेम प्रोसेस होता है, बस डिफरेंस इनके बीच का ये है कि Compaction जो आपका है वो एक आर्टिफिशियल प्रोसेस है, इसे हम और आप कैरी आउट करते हैं। Consolidation आपका एक नेचुरल प्रोसेस है। Consolidation में आपके वाटर मॉलिक्यूल्स जो होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं, वो आपके रिमूव होते हैं, वेयर एज Compaction में हम एयर्स को रिमूव करते हैं, एयर वॉइड्स को। तो दोनों में ही हमने वॉइड्स रिमूव किया। अब ये वॉइड्स क्या है, फर्स्ट चैप्टर जब आपसे डिस्कस कर रहे होंगे वहां पे इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। Coming to the next chapter, ninth chapter जो आपका होगा that will be stability of slopes. तो अब जो ये स्लोप्स है, ये जो फाउंड, जो आप स्ट्रक्चर बनाने वाले हो, जो आप स्ट्रक्चर बनाने वाले हो इस सॉइल के ऊपर, इस सॉइल के ऊपर जो स्ट्रक्चर बनाने वाले हो, इस स्ट्रक्चर का, इस स्लोप का क्या स्टेबिलिटी कंडीशन हो सकता है, किस डिफरेंट चीजों पे, किन डिफरेंट फैक्टर्स पे वो डिपेंड करेगा, किस तरीके से डिपेंड करेगा, ये सारी चीजें हम लोग देखेंगे स्टेबिलिटी ऑफ स्लोप में। तो बेसिकली स्लोप जो आपके होते हैं वो स्लोप्स आपके दो टाइप के होंगे, एक हो जाएगा आपका फाइनाइट स्लोप, दूसरा हो जाएगा इनफाइनाइट स्लोप। तो फाइनाइट और इनफाइनाइट दोनों स्लोप के केस में हम लोग उसकी स्टेबिलिटी कंडीशन चेक करेंगे। हम लोग उसके लिए ये बताएंगे कि किस कंडीशन में वो स्टेबल होगा, कब वो अनस्टेबल होगा या फिर फेल कर रहा है। सो, उसके सारी डिटेल आपको नाइन्थ चैप्टर में मिलेगी, that will be stability of slope. Next chapter जो आप करेगा tenth, that will be earth pressure theories. Earth pressure theories में आपका क्या है, यहां पे आप कुछ नहीं करने वाले। Earth Pressure Theories में हम लोग देखेंगे, अर्थ का मतलब ये जो सॉइल का लेयर है ना, इसके ऊपर जब आप लोड अप्लाई कर रहे हो, सो जो प्रेशर जनरेट कर रहा है ये किस तरीके से जनरेट करेगा, इसके क्या इफेक्ट आने वाले हैं उस स्ट्रक्चर पे। सो इसको रिलेवेंट करके इसके कंसिडरेशन में कुछ थ्योरीज हैं वहां पे, उन थ्योरीज को हम लोग देखेंगे। रैंकाइंस थ्योरी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट, वहां पे हम लोग देखेंगे Earth Pressure Theories में।
इसके ऊपर हम लोग कुछ क्वेश्चन देखेंगे, डिफरेंट केसेस हैं वहाँ पे कोहेजनलेस सॉइल के लिए, कोहेसिव सॉइल्स के लिए, उन डिफरेंट केसेस को हम लोग देखेंगे किस तरीके से सॉल्व करते हैं वहाँ, कैसे वो प्रेशर कैलकुलेट करोगे और उसके ऊपर फिर न्यूमेरिकल्स भी। <clears throat> लास्ट चैप्टर जो आपका है soil mechanics का, that is shear strength. Shear strength, तो आपके सॉइल की Shear Strength क्या है, जब आप उसके ऊपर लोड या प्रेशर कुछ भी अप्लाई कर रहे हो, किस अमाउंट में, किस पॉइंट तक वो रेसिस्ट करेगा इस मूवमेंट को, उससे आप बोलोगे कि वो Shear Strength है उस सॉइल का। तो उस Shear Strength सॉइल के लिए हम लोग देखेंगे, यहाँ पे कई सारे डिफरेंट टेस्ट हैं, उन टेस्ट को देखेंगे, कुछ थ्योरीज हैं, उन थ्योरीज को हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो Shear Strength आपका एक काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर है सॉइल का। सो इसके ऊपर काफी डिस्कशन होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये आपका। इसके बाद हम लोग फाउंडेशन में मूव करेंगे। फाउंडेशन में सिर्फ तीन चैप्टर हैं, एक आपका Shallow Foundation, एक Deep Foundation और last Soil Exploration. So shallow और Deep Foundation दोनों ही फाउंडेशन है, इनके बीच का बस एक डिफरेंस ये रहेगा, Shallow Foundation जो होती है, जिस डेप्थ पे आप उसे प्रोवाइड करते हो ग्राउंड लेवल के बिलो, वो डेप्थ काफी ही कम होती है, बहुत ही लेसर डेप्थ पे प्रोवाइड करते हो, वेयर एज Deep Foundation के केस में वो डेप्थ बहुत हाई होती है। तो ये डेप्थ को वेरी करने से भी काफी इफेक्ट आते हैं इस फाउंडेशन के ऊपर, और वो सारी चीजें हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। Again shallow and deep foundation में डिफरेंट थ्योरीज हैं, वहां पे हम लोड कैलकुलेट कर रहे होंगे डिफरेंट थ्योरीज के अकॉर्डिंगली, उनकी सुटेबिलिटी चेक कर रहे होंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ फाउंडेशन के लिए, जैसे कि आपका आइसोलेटेड फुटिंग हो गया, या फिर रैफ्ट फाउंडेशन हो गया, या फिर आपके कोहेजनलेस सॉइल मास में कोई फाउंडेशन है, या फिर कोहेसिव सॉइल में है। तो ये सारी चीजें काफी डिटेल में हम लोग देखेंगे ट्वेल्थ एंड थर्टींथ चैप्टर में। एट लास्ट आपका एक छोटा सा टॉपिक है Soil Exploration. तो Soil Exploration का मतलब यह जब आप सॉइल कहीं से निकाल रहे हो उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स होते हैं, जैसे आप जिस भी इंस्ट्रूमेंट से, जिस भी इक्विपमेंट से उस सॉइल को एक्सकवेट करोगे, बाहर निकाल रहे हो, इस इक्विपमेंट से रिलेटेड कुछ टर्म्स होते हैं, उनके कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे कि inside clearance, outside clearance, area ratio, different types of method by which we can explore the soil. So ये सारी चीजें Soil Exploration में पढ़ेंगे। प्लस वहाँ कुछ छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, कुछ छोटे टेबल्स हैं, वो मैं आपको दूंगा, जैसे एक्सपेंसिव सॉइल्स के लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए, डिफरेंशियल सेटलमेंट की क्या लिमिट होती है। ये मिसलेनियस टॉपिक रहेगा आपका fourteenth, that is Soil Exploration. So ये पूरा आपका जियोटेक का पार्ट हो गया, सॉइल प्लस फाउंडेशन किस तरीके से हम लोग यहाँ पे डील करने वाले हैं। अब बात ये रही कि पढ़ना तो हमें सारा कुछ है, पढ़ना तो हमें सारा कुछ और इंपॉर्टेंट हमारे लिए कंप्लीट सिलेबस है, बट स्टिल अगर मैं प्रेफरेंस की बात करूं, प्रेफरेंस की बात करूं कि सर हमारा मोस्ट ऑफ द फोकस कहाँ रहेगा, सो ये आपके फर्स्ट टू चैप्टर, Very very important first two chapter, क्योंकि ये फर्स्ट टू चैप्टर से खुद तो क्वेश्चन बहुत सारे पूछे ही जाएंगे, प्लस इनकी इंपॉर्टेंस इसलिए भी इंक्रीज कर जाती है कि बाकी जितने भी आपके चैप्टर्स हैं उन सारे चैप्टर्स में इनके बेसिक कॉन्सेप्ट और इनके बेसिक फॉर्मूले कहीं ना कहीं यूज किए जाते हैं। So first two chapter very very important. इनके बाद आप आ जाओ Effective Stress. Effective Stress से भी काफी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, काफी हाई वेटेज होता है। Effective Stress के बाद आप आ जाओ यहाँ पे आपका Consolidation. Compaction इतना रेलिवेंट नहीं है क्योंकि Compaction से सिर्फ थ्योरेटिकल क्वेश्चंस बनते हैं बेसिकली। Consolidation बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से न्यूमेरिकल बहुत सारे फ्रेम किए जा सकते हैं और पूछते भी हैं आपके एग्जाम में। सो, आप Consolidation को बहुत ही खास ध्यान दोगे, ठीक है। चलिए अब इन तीन में से जैसा कि मैंने आपको बोला shear strength very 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 important, different theories हैं, डिफरेंट कंडीशंस हैं और बहुत ही रेलिवेंस है इसकी प्रैक्टिकल एस्पेक्ट में। इसके लिए Shear Strength भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया। नेक्स्ट इसमें आपके फाउंडेशन में ये दोनों topic shallow and deep foundation very important. Soil exploration मैंने आपको बोला ये मिसेलेनियस टॉपिक टाइप का छोटा सा, यहाँ चार पांच डेफिनेशंस होंगे, दो चार फॉर्मूलेज, तो बहुत ज्यादा आपके इतने इंपॉर्टेंस वेटेज उनकी नहीं है। अब एक बात मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, वन टू फोर्टीन सारे आपको पढ़ाए जाएंगे, प्रॉपरली पढ़ाए जाएंगे, सेम फोकस के साथ पढ़ाए जाएंगे, क्वेश्चन सारे टॉपिक से करने को मिलेंगे आपको, ठीक है। वो चीज़ें यहाँ डिस्कस होंगी आपसे लेक्चर में, क्लास में। कोई भी डाउट रहा आप डाउट रेज कर सकते हो हमारे प्लेटफॉर्म पे। बट जिनमें मैंने टिक लगाया है ये हमारा प्रेफरेंस ऑर्डर होगा। Preference order in the sense कि पहले तो हम पढ़ेंगे सारा कुछ सीक्वेंस में, बट एट लास्ट टॉपिक्स पे मैंने आपके स्टार मार्क लगा रखे हैं, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होंगे। इंपॉर्टेंट इन द सेंस कि जब मैं पूरी बातें आपको पढ़ा दूं, सारा चैप्टर हो चुका हो, सारा कंप्लीट हो चुका हो, वापस से जब आप रिवाइज कर रहे होगे अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, सो इन टॉपिक्स पे खास ध्यान दोगे। आपका 70% टाइम जब रिवीजन कर रहे हो जियोटेक की, उसका 70% टाइम इन टॉपिक्स पे जाएगा। कितने चैप्टर हो गए? दो स्टार्टिंग के, दो यहाँ, चार, पांच, छह, सात, total seven chapters, means out of fourteen seven chapter जो आपके हैं, अगर आप बात करो नंबर ऑफ चैप्टर्स के अकॉर्डिंगली तो ये 50% हुए, बट इनकी वेटेज आपकी 75% वेटेज होगी आपके पूरे जियोटेक के इनसे। तो इनके ऊपर हमें बहुत ही ज्यादा स्पेशल ध्यान देना है और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। रही बात आपके क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, उसके लिए जैसा कि मैंने आपको बोला ये कंप्लीट एश्योरेंस है हमारे ओर से, हमारे प्लेटफॉर्म की तरफ से, कि कोई भी सब्जेक्ट जब आपसे डील किया जाता है तो उसको इस तरीके से डील करना है कि आपके प्रीवियस ईयर के एग्जाम, सिर्फ ऐसा नहीं कि हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करवा रहे हैं, क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के सॉल्व आपसे हर एक नहीं करवाएंगे, हम लोग क्वेश्चन खुद के अलग सॉल्व करवाएंगे। आपके डिफरेंट मल्टीपल टेक्स्ट बुक्स होते हैं, मल्टीपल सोर्सेज होते हैं, उन सारे चीजों को देख के रिफाइन करके क्वेश्चंस प्रिपेयर किया गया, वो आपसे करवाए जाएंगे क्लास में। उसके बेसिस पे अब आप जाकर प्रीवियस ईयर सॉल्व कर लो, आपके सारे question A to Z solve हो जाएंगे। फिर वो छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हो ऑप्शनल, या फिर आपके मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चंस हो, या फिर आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चंस हो, या एट लास्ट कन्वेंशनल क्वेश्चंस हो। So that was all about the introduction of geotechnical engineering. So next lecture onwards हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा first chapter, that is origin and properties of soil.